हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है आपको 100% क्वालिटी और फ्री एजुकेशन किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक। अगर आप लोग CBSE board, UP board, Delhi board, Rajasthan board, MP board और भी बहुत सारे स्टेट बोर्ड से हैं तो आप यहाँ पर फ्री में एजुकेशन गेन कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों के लिए पढ़ाया जाता है, तो ज़्यादा दिक्कत लेने की ज़रूरत नहीं है। और बच्चों, अगर आप लोगों को हमारे प्री, अ, प्रैक्टिस क्वेश्चंस को अवेल करना है तो आप लोग उसको अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ E-Notes और ई बुक्स की लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। अब सर आज के इस लेक्चर में हम लोगों को पढ़ना क्या है? तो आज के इस लेक्चर में हम लोगों को पढ़ना है class 9th मैथमेटिक्स का number system का exercise 1.2। सर इससे पहले हम लोगों ने क्या-क्या देखा? तो इससे पहले हम लोगों ने देखा पूरा number system, कि number system में हम लोगों ने कौन-कौन से नंबर्स को पढ़ा। हम लोगों ने मेजरली तो डील किया किससे? इररेशनल से। इररेशनल को डील करने के बाद हम लोगों ने क्या करा? इररेशनल को डील करने के बाद हम लोगों ने अब इररेशनल नंबर को नंबर लाइन पर भी बनाना सीख गए। जब हम लोगों ने न-, अ, इररेशनल नंबर को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना सीख गए तो हम लोगों ने ये देखा कि हम लोग सारे ही नंबर्स को, मतलब सारे ही नंबर बोले तो इररेशनल या रैशनल, पहले सर सोचता हूं सर, अ, रैशनल हो या इररेशनल हो, हम लोग नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि रैशनल तो ऑटोमेटिकली हम कर ही सकते हैं, पर हम लोगों को इररेशनल नंबर भी किशोर सर ने नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना सिखा दिया। रूट टू हो, रूट थ्री हो, रूट फोर हो, रूट फाइव हो, रूट सिक्स हो, रूट सेवन हो, रूट एट हो, रूट नाइन हो, रूट टेन हो, हम लोग नंबर लाइन पे उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ठीक है, अब आज के इस लेक्चर में हमारे पास कुछ क्वेश्चंस है। अब वो क्वेश्चंस कौन से हैं? एक्सरसाइज के। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं हम लोग बढ़िया आराम से। सबसे पहला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपके पास? जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो बोल रहा है state whether the following statements are true या फिर आपके पास फॉल्स। जस्टिफाई योर आंसर्स। अब जस्टिफिकेशन तो आप लोग दोगे, मैं यहां पर लिखवा दूंगा सारी चीजें, मतलब बता दूंगा आप लोगों को कि क्यों गलत है या क्यों सही है, पर जस्टिफिकेशन आप लोगों को देना होगा यहां पर। ठीक है, तो चलिए यहां पर हम लोग बात कर लेते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। Every irrational number is a real number. अब ये बोल रहा है क्या मेरा हर इररेशनल नंबर एक रियल नंबर होता है? हर इररेशनल नंबर क्या मेरा एक रियल नंबर होता है? देखो अगर मैं बात करूं यहां पर रियल नंबर की, तो रियल नंबर किस किस के सेट होते हैं? सेट ऑफ रैशनल और इररेशनल नंबर।
ध्यान से समझना। अब वो बोल रहा है कि मेरे सारे इरेशनल नंबर क्या रियल नंबर होते हैं? देखो रैशनल नंबर कौन से नंबर होते हैं? वो नंबर जो p by Q के फॉर्म में होते हैं और जहां पर q बराबर जीरो नहीं होता। और इरेशनल नंबर क्या होते हैं sir? Root of square root of n, जहां पर n is not a perfect square number. तो ये बातें तो हमारे पास इतनी क्या है बच्चों, फिक्स्ड है, ठीक है। अब बात को थोड़ा ध्यान से समझना। वो बोल रहा है हर इरेशनल नंबर क्या मेरा रियल नंबर होता है? क्या मेरा हर इरेशनल नंबर रियल नंबर होता है? देखो हर इरेशनल नंबर क्या रियल नंबर होगा? होगा। Since all the collection of rational and irrational number are real number, है ना, कलेक्शन ऑफ रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर आर रियल नंबर, तो उस हिसाब से क्या इरेशनल नंबर सारे ही मेरे रियल नंबर नहीं होंगे? होंगे, ट्रू है ये। अब मैंने आप लोगों को यहां पर बता दिया कि ये ट्रू क्यों है। अब आप लोगों को अपनी लैंग्वेज में इसका जस्टिफिकेशन देना है, ठीक है। तो फर्स्ट की बात हो गई, फर्स्ट हमारा क्या है भैया, ट्रू है। चलो अब यहां पर समझते हैं। Every point on the number line, ध्यान से समझना, हर पॉइंट, हर पॉइंट नंबर लाइन पर is of the form root m, where m is a natural number. अब ये तो बोल रहा है हर पॉइंट, हर पॉइंट में आपका निगेटिव नंबर्स भी तो आएंगे, लेकिन निगेटिव नंबर्स को जब हम स्क्वायर रूट के अंदर डालेंगे तो वो तो कभी सॉल्व ही नहीं हो पाते, और वो तो कभी परफेक्ट स्क्वायर नंबर भी नहीं है, है ना। ध्यान से समझना, अगर हम लोग रूट के अंदर, यहीं पे बता देता हूं मैं सेकंड वाला, अगर हम लोग रूट के अंदर मान लीजिए माइनस का थ्री डालें, या चलो रूट के अंदर अगर हम लोग माइनस का फोर डालें, तो ये सारे परफेक्ट स्क्वायर नंबर थोड़ी ना है, ये सारे परफेक्ट स्क्वायर नंबर थोड़ी ना। अब आप बोलोगे सर रूट ऑफ फोर तो होता है, रूट ऑफ फोर होता है वो भी कब, यहां पर रूट ऑफ फोर को समझो, रूट ऑफ फोर होता है वो भी कब, जब अंदर टू इंटू टू है, तो इसका एक पेयर में, अगर ये लोग पेयर में तो इसका एक नंबर बाहर आता है, और एक नंबर बाहर आता है तो हम लोग बोल देते हैं कि टू, टू हमारे पास क्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, है ना, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग बात करें माइनस फोर की, यहां पे बात कर लेते हैं माइनस फोर की, माइनस फोर को आप लोग क्या लिखोगे अंदर रूट में, माइनस टू इंटू टू। अब आप समझो ये पेयर में है क्या, नहीं सर, माइनस टू एक अलग ही नंबर है और सर प्लस टू एक अलग ही नंबर है।
माइनस टू एक अलग है, प्लस टू एक अलग है। अगर नहीं समझ में आ रहा तो फिर मैं वही पैसों पे उतरूँगा कि आपको मैंने माइनस फिफ्टी दिया और आपको मैंने फिफ्टी दिया। हाँ नहीं नहीं सर, आप फिफ्टी दो, बढ़िया तरीके से दो, लेकिन सर माइनस फिफ्टी मत दो, बहुत निगेटिव फीलिंग आती है। सर माइनस फिफ्टी का क्या मतलब हो रहा है, आप हमें दे रहे हो या हमसे ले रहे हो, है ना? तो वही बात हो जाएगी। तो यहाँ पे आपके क्या है, पेयर नहीं है नंबर के, यहाँ पर माइनस टू अलग है, टू अलग है, तो यहाँ पर आप लोग इसको सॉल्व ही नहीं कर पाओगे। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये चीज चली आएगी आपकी इमेजिनरी टर्म्स में, वो क्लास इलेवेंथ का कंसेप्ट है। तो यहाँ पर बस इतना समझना कि हर पॉइंट नंबर लाइन पर, हर पॉइंट नंबर लाइन पर is of the form root m, जहाँ पर m आपका क्या है, एक नेचुरल नंबर है, तो ऐसा जरूरी नहीं है वहाँ पर अगर आप लोग m की जगह नेगेटिव नंबर्स भी लोगे ना, अगर आप लोग m की जगह नेगेटिव नंबर्स भी लोगे ना, तो वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं होते, है ना। तो ये उस तरीके से क्या हो गया बच्चों, फॉल्स स्टेटमेंट हो गया। अब अगर हम लोग बात करें थर्ड क्वेश्चन की, तो वो बोल रहा है हर रियल नंबर क्या मेरा एक इररेशनल नंबर होता है? भैया हर रियल नंबर इररेशनल कहाँ से हो जाएगा? हर रियल नंबर इररेशनल कहाँ से हो जाएगा? भैया रियल नंबर में तो क्या क्या होते हैं, रैशनल भी होते हैं और इररेशनल भी होते हैं, लेकिन रियल नंबर में जो रैशनल नंबर होते हैं क्या वो आपके इररेशनल नंबर होते हैं? नहीं। बात को ध्यान से समझना, मैं क्या बोल रहा हूं, यहां पर जो आपके रियल नंबर है ना, रियल नंबर, यहां पर आप लोगों के क्या क्या होता है भैया, रैशनल पार्ट भी होता है और आपका इररेशनल पार्ट भी होता है। वो ये बोल रहा है कि सारे के सारे रियल नंबर क्या मेरे इररेशनल नंबर होते हैं? भैया सारे के सारे रियल नंबर में आपके इररेशनल कहाँ से हो जाएँगे? सारे के सारे रियल नंबर में कौन कौन से नंबर आएँगे? आपके आ जाएँगे सारे रैशनल नंबर और आपके सारे इररेशनल नंबर। सारे के सारे इररेशनल नंबर रियल नंबर हो सकते हैं, सारे के सारे रैशनल नंबर भी रियल नंबर हो सकते हैं, पर सारे के सारे रियल नंबर ना तो रैशनल होंगे ना तो इररेशनल होंगे, है ना। सारे के सारे रियल नंबर ना तो रैशनल होंगे पूरी तरीके से, ना तो इररेशनल होंगे, हम लोग ऐसा नहीं बोल सकते। यहाँ पर बोल रहा है कि सारे रियल नंबर इररेशनल नंबर है। भैया सारे रियल नंबर में अब आप लोग समझो एक एग्जांपल टू, टू एक रियल नंबर है पर टू एक इररेशनल नंबर नहीं है। टू एक रियल नंबर है पर टू एक इररेशनल नंबर नहीं है। ऐसी अगर मैं बात करूँ, चलो बात कर लेता हूँ मैं थ्री की, तो थ्री फिर से मेरा एक रियल नंबर है पर वो मेरा एक इररेशनल नंबर नहीं है। बात समझ में आ गई? तो उस तरीके से ये क्या हो गया, फॉल्स हो गया। एग्जाम्पल में आप लोग ले लेना, for example two is real but not an irrational number. Clear हो गया? ये आपका जस्टिफिकेशन भी मैंने बता दिया। जस्टिफिकेशन बाकी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के दिखाना एक एक का, इन तीनों का, है ना। वैसे मैंने आपको इधर सारी चीजें अच्छे तरीके से समझा दी हैं कि कैसे हम लोगों को ऐसे क्वेश्चंस को करना है, ठीक है। आ गया क्या? एक बार देखोगे, देख लो एक बार।
मैं हट जाता हूं स्क्रीन से, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो। हो गया, आगे बढ़ सकते हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम लोग बात करें तो हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर टू है उसको ध्यान से समझना। क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहा है? Are the square roots of all positive integer, square root of सारे सारे पॉजिटिव इंटीजर क्या इरेशनल होते हैं? क्या इरेशनल होते हैं? अगर नहीं तो give an example of the square root of a number that is a rational number. देखो भैया, square root of all positive integer, हम लोग तो वन से ही शुरू कर लेते हैं। Root of one, root of two, root of three, root of four, root of five, root of six, है ना। और लेना है क्या? चलो और ले लेते हैं। Root of seven, root of eight, root of nine, root of ten. अब बात को थोड़ा ध्यान से समझना। अगर मैं बात करूं रूट ऑफ वन की, तो रूट ऑफ वन मेरा आपका एक रैशनल नंबर है या फिर एक इरेशनल नंबर है? देखो रूट ऑफ वन को मैं लिख सकता हूं वन इंटू वन, पेयर में है, एक बाहर आ जाएगा, तो वन मेरा क्या हो जाएगा बच्चों, पी बाई क्यू के फॉर्म में हो जाएगा, क्योंकि यहां पर देखो ना वन के नीचे अपन लोग वन लिख सकते हैं, which is in the form of P by Q and Q is not equals to zero. Q यहां पर कितना है आपके पास, वन है, ठीक है। तो ये बात आ गई। Sir root two, sir root two तो आपका नहीं सॉल्व हो पाएगा, इसलिए हम लोग इसको रैशनल बोलते हैं और इसको एक इरेशनल बोलते हैं। ऐसे ही रूट थ्री आपका एक इरेशनल नंबर है। रूट फोर, रूट फोर को तो हम लोग टू लिख सकते हैं, मतलब ये रैशनल है। रूट फाइव आपका एक इरेशनल है। रूट सिक्स भी आपका एक इरेशनल है, है ना, क्योंकि अंदर पेयर नहीं मिलेंगे इसके। रूट सेवन इरेशनल है। रूट एट को आप लोग क्या लिखोगे, ध्यान से समझना। रूट एट को आप लोग लिखोगे two into two into two, two two जा फोर, फोर टू जा एट, और इसका दो एक पेयर है तो एक नंबर बाहर आ जाएगा, अंदर बचेगा रूट टू। लेकिन क्योंकि रूट टू भी आपका क्या है, एक इरेशनल नंबर है, और ये आपका भले ही एक रैशनल नंबर है, लेकिन जब इरेशनल नंबर और रैशनल नंबर का प्रोडक्ट होता है, जब इरेशनल नंबर और रैशनल नंबर का प्रोडक्ट होता है तो रिजल्ट में आपको एक इरेशनल नंबर ही मिलता है। तो यहां पर आप लोगों को क्या मिल जाएगा, एक इरेशनल नंबर। अगर मैं बात करूं रूट ऑफ नाइन की, तो रूट ऑफ नाइन को आप लोग क्या लिखते हो, रूट ऑफ नाइन को आप लोग लिखते हो थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री, क्योंकि थ्री और थ्री और थ्री है तो यहां पर आप लोगों को एक नंबर मिल जाएगा जिसका नाम है थ्री, और थ्री आप लोगों का क्या है भैया, एक रैशनल नंबर है। अगर हम लोग बात करें रूट टेन की, तो रूट टेन को फिर से आप लोग क्या लिखते हो, टू इंटू फाइव, मतलब root two into root five, तो इरेशनल नंबर है दोनों, और यहां पर आप लोगों को इरेशनल नंबर ही मिलेगा। तो अब बात को ध्यान से समझना, आप लोगों ने यहां पर क्या-क्या देखा, आप लोगों ने यहाँ पर क्या क्या देखा? Are the square root of all positive integer irrational? नहीं। इस केस में क्या मिला हमको? रैशनल मिला। इस केस में क्या मिला हमको? रैशनल मिला, है ना। और कौन से केस में रैशनल मिला? इस केस में हमें रैशनल मिला, ठीक है। तो ये गलत हो गया। If not, give an example of the square root of a number that is rational. तो आपका क्या क्या एग्जांपल दे दिया मैंने? Root of 4 that is 2 and root of 9 that is 3। तो 2 and 3 are rational number. Thus all the, thus the square root of all positive integer is not need to be irrational but rational also. Simple है, समझना बात को कि हम लोग कहना क्या चाह रहे हैं। पहले आप लोग इतना अच्छे तरीके से नोट कर लो, बात को ध्यान से समझना। इसका कहना था कि सारे ही स्क्वायर रूट में जितने भी पॉजिटिव इंटीजर होते हैं अब वो आपके इरेशनल होते हैं। भैया ये गलत है, नॉट कंप्लीटली, नॉट कंप्लीटली गलत नहीं है, मतलब सारे नहीं होते। अगर हम लोग बात करें 1 की, 4 की और 9 की, तो यहाँ पर आप लोगों को रैशनल पार्ट मिलता है। Since 2 and 3 are rational number, thus the square root of all positive integer are not need to be irrational number, है ना, क्योंकि वो रैशनल भी होते हैं। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया? स्टेटमेंट के फॉर्मेट में आप लोग इसको लिख दोगे क्या? लिख दोगे? एक बार जल्दी से आप लोग इसको समझ लो, जल्दी से आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ताकि फिर अपन लोग आगे बढ़ जाएँ चीजों को लेके। समझ गए क्या? समझ गए? चलो आगे बढ़े। अब हमारे पास क्वेश्चन क्या है? अब हमारे पास क्वेश्चन है कि हमें रूट फाइव को रिप्रेजेंट करना है नंबर लाइन पे। अब रूट फाइव को रिप्रेजेंट अगर हमें करना पड़ेगा नंबर लाइन पे तो हम लोग कैसे करेंगे, ध्यान से समझो। सबसे पहले किशोर सर ने क्या सिखाया था कि आप लोगों को क्या बनाना है, एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाना है। अब जब आप लोगों ने राइट एंगल ट्रायंगल बनाया, यहाँ पर बनाया आप लोगों ने ए, यहाँ पर बनाया बी, यहाँ पर बनाया सी, ये हो गया 90 डिग्री का एंगल। हमें रूट फाइव चाहिए, हमें रूट फाइव चाहिए यहाँ पर एसी पर, तो ये लगा दिया मैंने रूट फाइव, है ना, रूट फाइव चाहिए। अब कैसे आएगा सर? सर ये ए बी तो हमारे पास फिक्स्ड है कि ये 1 सेंटीमीटर ही होना चाहिए, ए बी तो हमारे पास फिक्स्ड है। सर बी सी कितना लूँ, बी सी कितना लूँ सर? सर एक काम करता हूँ 2 ले लूँ क्या, क्योंकि सर 2 का स्क्वायर 4 और 1 5, ठीक है सर। सर 2 ले लेता हूँ, 2 सेंटीमीटर।
ये हमेशा फिक्स्ड रहेगी वन, ये आपको कितना ले लिया मैंने, टू ले लिया। अब ध्यान से समझो, अब ये रूट फाइव आता है कि नहीं आता वो देखते हैं। जब मैं ए सी का स्क्वायर करूंगा तो वो होगा ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी के स्क्वायर के, ठीक है। अब जब मैंने ए सी के स्क्वायर की निकालने की बात करी तो मैंने देखा कि जो मेरा ए बी का स्क्वायर है वो है वन का स्क्वायर और जो मेरा बी सी का स्क्वायर है वो है टू का स्क्वायर। तो ए सी का स्क्वायर बराबर कितना आ गया, वन प्लस फोर, तो ए सी का स्क्वायर बराबर आ गया फाइव, और स्क्वायर जब राइट साइड में गया तो रूट हो गया, तो ए सी हमारे पास कितना आ गया, रूट फाइव आ गया। मतलब समझे क्या, मतलब समझे, जब आपको इस रूट फाइव को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना होगा तब आप लोगों को बेस बनाना होगा टू सेंटीमीटर का, और बी से लेकर आपको ए बी एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना पड़ेगा ऑफ यूनिट लेंथ, मतलब वन सेंटीमीटर का होना चाहिए वो यूनिट लेंथ ड्रॉ करोगे। फिर आप लोग ए सी को कंबाइन करोगे, फिर आप लोग सी को क्या लोगे सेंटर और ओ ए को रेडियस, और आप एक आर्क कट करोगे। वो जो आर्क नंबर लाइन पे जहां इंटरसेक्ट करेगा वो आपका होगा रूट फाइव। घबराओ मत, अभी आप लोगों को सिर्फ मैंने हवा में बताया है, अब यहां पे बताऊंगा। ये आया क्या समझ में? आ गया सर, बहुत शानदार तरीके से आ गया। आ जाओ, अब हम लोग रूट फाइव को अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। हम लोग क्या काम कर रहे हैं, हम लोग रूट फाइव को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सबसे पहला काम क्या है सर, एक लाइन बनानी है। फिर उसके बाद क्या करना है, नंबर लिखना है। जीरो हो गया सर, वन हो गया, टू हो गया। फिर उसके बाद क्या करना है अपने को, फिर एक लाइन बनानी है, है ना, और वो लाइन कितने की होनी चाहिए, टू की होनी चाहिए। तो यहां पर मैंने क्या करा, जीरो से लेकर टू तक की एक लाइन ड्रॉ कर दी। ये पूरा कितना है मेरे पास, टू सेंटीमीटर है, है ना, और इसको मैंने नाम दे दिया ए। अब मैंने क्या करा, मैंने ए से एक perpendicular of unit length line draw करी। ध्यान से समझना, मैंने ए से एक यूनिट लेंथ की लाइन ड्रॉ करी वन सेंटीमीटर एपी। तो जो एपी है वो आपका, या एपी बोल दो या पीए बोल दो, विच इज परपेंडिकुलर टू मेरा क्या, ओए। परपेंडिकुलर का क्या मतलब है कि ये 90 डिग्री का एंगल बनाएगी। फिर उसके बाद क्या करना है अपने को, फिर अपने को ज्वाइन करना है किसको, ओपी को। ओपी को ज्वाइन कर दिया क्या, ओपी को ज्वाइन कर दिया sir. Now taking O as centre and OP as radius, cut an arc, है ना, which intersect the number line, और वो जो पॉइंट जहां पर ये इंटरसेक्ट करेगा नंबर लाइन पर, वो पॉइंट आप लोगों का कितना हो जाएगा, वो पॉइंट हो जाएगा आप लोगों का कितना बच्चों, रूट फाइव। ठीक है, यहां पर ये टू है, ये वन है, तो ये आपका रिप्रेजेंट कर रहा है कि भैया मैं रूट फाइव सेंटीमीटर का बन चुका हूं।
मेरी जो लेंथ है ओपी है वो रूट फाइव है। तो मैंने बोला कि ओ को सेंटर लो और ओपी को रेडियस लो और यहाँ से ऐसा कट कर दो। तो यहाँ पर जो पॉइंट बनेगा ना, लेट से ये मेरे पास कितना है, ये थ्री सेंट आगे, तो ये जो पॉइंट बनेगा ना इसको मैंने नाम दे दिया सी। तो यहाँ पर जो सी है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, root five on the number line. ठीक है, बताने की जरूरत है क्या पूरा कंस्ट्रक्शन? क्या करोगे, mark a point A represent 2 centimetre on the number line, from A draw P A of unit length, है ना, विच इज परपेंडिकुलर टू मेरा O A. Now join OP, OP को ज्वाइन करने के बाद क्या करना है, ओपी को ज्वाइन करने के बाद taking O A centre and OP as radius, cut an arc, है ना, which intersects the number line on a point C. C आपका क्या होगा, रूट फाइव होगा, सिंपल है। तो ऐसे करके हम लोगों ने क्या रिप्रेजेंट कर दिया, root five on the number line. एक बार अच्छे तरीके से देख लो, एक बार बढ़िया तरीके से देख लो, फिर अब हम लोग आगे बढ़े। हो गया क्या, आगे बढ़ सकते हैं पक्का? ठीक है चलो। तो ऐसे करके मैंने आप लोगों को रूट फाइव भी रिप्रेजेंट करना सिखा दिया। अब हम लोग आगे समझते हैं। अब यहाँ पर हमारे पास क्या है क्वेश्चन, अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है एक बार पहले खुद से पढ़ लो आप लोग, फिर मैं पढ़ा दूँगा। देखो वो बोल रहा है कि भैया एक क्लासरूम एक्टिविटी है, ठीक है, क्लास में नहीं करेंगे तो यहीं पे कर लेंगे। Constructing the square root spiral, अपने को क्या करना है, एक स्क्वायर रूट स्पाइरल बनाना है। Take a large sheet of paper and construct the square root spiral in the following fashion. Fashion भैया इनका भी एक फैशन होता है, ठीक है, देखते कैसा फैशन है। Start with the point O, O से हमें स्टार्ट करना है, ठीक है, and draw a line segment OP one, अपने को ओपी वन ड्रॉ करना है एक लाइन सेगमेंट, ठीक है, of unit length, unit length बोले तो 1। Draw a line segment P one P two, P one P two, ठीक है, जैसा हम लोग करते हुए आ रहे हैं वैसा ही है, परपेंडिकुलर टू ओपी वन, ठीक है। ये जो आपने P one P two draw करा ना, ये ओपी वन के परपेंडिकुलर, ठीक है भैया, बिल्कुल सही बोल रहा है ये। OP one of unit length, C figure देख लिया हमने figure. Now draw a line segment P two P three, अब पी टू पी थ्री को ड्रॉ करना है, ये भी कितने की होगी, ये भी यूनिट लेंथ होगी which is perpendicular to OP two. ये जो पी टू पी थ्री है ये भी यूनिट लेंथ की होगी और which is perpendicular to OP two, बिल्कुल करेक्ट बोल रहा है ये ओपी टू।
आगे समझना। Then draw a line segment P3 P4। अब P3 P4 देखोगे आप लोग, P3 यहाँ है, P4 यहाँ है, यहां कहीं होगा P4, ये भी यूनिट लेंथ का है। फिर ऐसे करके ये क्या हो जाएगा, ये इसको ज्वाइन कर दोगे, ये क्या हो जाएगा, रूट फोर हो जाएगा। फिर अपने को यहां से एक यूनिट लेंथ ड्रॉ करनी है, है ना, जिसको हम लोग क्या नाम देंगे, P5 नाम देंगे। फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये रूट फाइव हो जाएगा। फिर ऐसे ही करके एक यूनिट लेंथ ड्रॉ करना है, फिर अपने को यहाँ पे देना है, तो ये रूट सिक्स हो जाएगा। फिर हमको एक यूनिट लेंथ ड्रॉ करना है, फिर अपने को इसको ज्वाइन करना है, तो ये रूट सेवन हो जाएगा। फिर सेम टू सेम ये P6, ये P7 हो जाएगा। तो आप लोग मुझे बताओ, क्या अपन लोग बनाना सीखे? इसको बनाना देखना है क्या? देखना है पक्का? ठीक है, मैं आपको रूट फाइव या रूट सेवन तक बना दूं, चलो जितना बनेगा मुझसे मैं उतना बना दूंगा, बाकी आप लोगों का रहेगा। तो ये बोल क्या रहा है, ये continuing in this manner you will, you can get the line segment P N minus one, मतलब एन माइनस वन और पी एन तक मिलेगी, ठीक है। By drawing a line segment of unit length perpendicular to O P N minus one, in this manner you will have created the points P two, P three, P N तक and join them to create a beautiful spiral depicting root three, root two, root four, root five, root six, root seven और ढेरों सारे आपके क्या होंगे, इरेशनल नंबर के साथ साथ रैशनल भी बनेंगे। हाँ क्यों सर? क्योंकि देखो ये जो रूट फोर है ये टू है और टू नंबर लाइन पे आ जाएगा, सीधा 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 आ जाएगा। समझ गए बात को पक्का? ठीक है, तो अब स्पाइरल बनाना शुरू करें क्या, बिना कोई घबराहट के, है ना? घबरा तो नहीं रहे हो ना? घबराना है भी नहीं। चलो आ जाओ, एक स्पाइरल बनाते हैं अपन लोग, ब्यूटीफुल स्पाइरल बनाएंगे, टेंशन मत लो। देखो ये मेरे पास जीरो है, ये मेरे पास वन है, ये मेरे पास टू है और ये मेरे पास थ्री है। सबसे पहले मैं क्या काम करूंगा आपको मालूम है, सबसे पहले मैं बनाऊंगा रूट टू। कितना बनाऊंगा? Root two. रूट टू बनाने का तरीका क्या है? रूट टू बनाने का तरीका तो सिर्फ यही है कि अपने को क्या करना पड़ेगा, अपने को लेना पड़ेगा रूट टू, यहां से वन सेंटीमीटर की लाइन खींची, यहां से वन सेंटीमीटर की लाइन खींची और यहां से मैंने इसको ज्वाइन कर दिया। ध्यान से समझना, क्योंकि ये वन हुआ, ये भी वन हुआ, उस हिसाब से ये रूट टू बना। नाम देते चलना, कितना बोल रहा है वो, पी वन पी टू बोल रहा है ना शायद, हाँ एक बार इसको चेक कर लेते भैया, पी वन पी टू बोल रहा है, ठीक है। ये हो गया मेरे पास पी वन, ये हो गया मेरे पास पी टू। तो यहां पर ये बात समझ में आ गई, रूट टू बन गया। अब रूट टू के बाद अब हम लोग क्या बनाएंगे, रूट थ्री बनाएंगे। चलो आ जाओ, फिर क्या करना है, ये फिर यहां से अपने को यूनिट लेंथ लेनी है, यूनिट लेंथ ले ली, फिर अपने को इसको ज्वाइन करना पड़ेगा, ज्वाइन भी कर लिया। तो ये हम लोगों ने क्या करा, P2 के बाद P3 बनाया और O से ही है। अब ये क्या हो गया, अब ये हो गया हमारे पास रूट थ्री, ऐसे ही बनते जा रहा है। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, अब हम लोग बना रहे हैं रूट फोर। रूट फोर के लिए फिर हम लोगों ने यहां से क्या करा, एक ऐसी लाइन खींची और हम लोगों ने क्या करा, इसको ऐसे ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारे पास, ये हो गया हमारे पास रूट फोर, ठीक है। और ये P3, ये हो गया P4। फिर से हम लोग क्या काम करेंगे, फिर अब हम लोग आगे काम करते जाएंगे। अब क्या करना है, अब अपने को फिर से यूनिट लेंथ ड्रॉ करनी है वन सेंटीमीटर। फिर हमें किससे ज्वाइन करना है, इसको O से ज्वाइन करना है। तो ये जो लाइन है ये हमारे पास कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी हमारे पास रूट फाइव, ये P5 हो गया। फिर हमें क्या करना है, फिर हमें यूनिट लेंथ ड्रॉ करना है, ठीक है। ये लाइन हो सकता है वन सेंटीमीटर से थोड़ी सी बड़ी जा रही हो तो कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया, ठीक है। ये कितना हो गया हमारे पास, रूट सिक्स हो गया। और ये कितना हो गया हमारे पास, पी सिक्स हो गया। अब रूट सिक्स हो गया। अब फिर से वन सेंटीमीटर से शुरू करें चीजों को, चलो फिर से वन सेंटीमीटर से शुरू करते हैं। तो ये हो गया हमारे पास फिर से क्या, वन सेंटीमीटर, ठीक है। इसका क्या नाम दे दूं, इसको नाम दे दो सर पी सेवन। ये हो गया हमारे पास रूट सेवन। फिर हम अपने को क्या करना पड़ेगा, फिर से शुरू करना पड़ेगा। तो ये हो गया हमारे पास फिर से वन सेंटीमीटर। और फिर हम लोग क्या करेंगे, इस ओ से ज्वाइन कर देंगे। ये हो गया हमारे पास कितना, पी एट, और ये हो गया रूट एट। समझ रहे हो ना बात को, देखो कितना बढ़िया स्पाइरल बनता हुआ जा रहा है, है ना। फिर आगे बढ़ाएंगे इसको, लो भैया क्लियर है। फिर इससे ज्वाइन कर दो। तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये हो गया आपके पास पी नाइन और ये हो गया रूट ऑफ नाइन। चलो टेन तक बना देते हैं आखिरी, फिर उसके बाद आप लोग ही घर पे ट्राई करते रहना, ठीक है ना। ये हो गया, फिर इसको हमने इससे ज्वाइन कर दिया, तो ये कितना हो गया, ये हो गया पी टेन, ओहो ये हो गया हमारे पास पी टेन, और ये क्या रिप्रेजेंट करेगा, रूट टेन। देखो कितना बढ़िया स्पाइरल बना है, इसको बोलते हैं अपन लोग स्क्वायर रूट स्पाइरल।
ठीक है, एक बार जल्दी से देख लो, देख लिया क्या, बन जाएगा ऐसे स्पाइरल। अब रूट टेन के बाद क्या बन जाएगा, ऐसे ही रूट इलेवन बन जाएगा, रूट ट्वेल्व बन जाएगा, रूट थर्टीन बन जाएगा, और ऐसे ही करके ये मस्त सा स्पाइरल आपको बन जाएगा। इसी को बोलते हैं बच्चों स्क्वायर रूट स्पाइरल। ठीक है, अब ये बनने के बाद सर अब आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। मेरे ख्याल से अब आगे क्वेश्चन हमारे पास है नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। तो बस आज के इस लेक्चर में सिर्फ इतना ही। अगर आपको आज का ये लेक्चर पसंद आया तो आप लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बच्चों अगर मैं बात करूं तो Magnet Brains आप लोगों को प्रोवाइड करता है हंड्रेड परसेंट क्वालिटी और फ्री एजुकेशन। अगर हम लोग बात करें हमारे कुछ टॉप कोर्सेज जो कि इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में अवेलेबल है, जो कि CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश यहाँ पर होता है। और अगर बच्चों आप लोगों को हमारे E-Notes या ई बुक्स अवेल करने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप लोग वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, अगर आज का सेशन आप लोगों को पसंद आया और अगर आप लोग हमें ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हैं Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह पढ़ाई करते रहें। Bye bye.